आज बनाएँगे छोले की सब्जी, लेकिन उसे हम बनाएँगे बिना छोलों के। तो घर पे कैसे आप बहुत ही आसानी से रखे हुए सामान से छोले बना सकते हैं, ये रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसे बनाने के लिए हमने बेसन ले लेना है। दो से तीन चम्मच बड़े वाले आपको यहाँ पर बेसन के ले लेने हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, एक बर्तन ले लेना है जिसमें आपको ये बेसन ट्रांसफर कर देना है। यहाँ पर मैं बड़े साइज की प्लेट ले रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी यूनिक लगती है और पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बिना, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाइएगा। इसमें हमने डाल दिया है आधा चम्मच देसी घी। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग। हम बेसन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो डाइजेशन के लिए हम इसमें हींग डाल रहे हैं। कलर के लिए इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा नमक हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं। यहाँ पर मैं दो लोगों की सर्विंग के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर तीन चम्मच बेसन का इस्तेमाल किया है। अब इन सारी चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से मिक्स करना है। बहुत अच्छे से मतलब है कि आपको काफ़ी अच्छे से इसको मिक्स करना है कि जो हमने घी डाला है ना वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए यहाँ पर। तो इस तरह से हाथों से प्रेस कर कर के आपको इन सारी चीज़ों को अच्छे से एक से दो मिनट के लिए मिक्स करते रहना है। तीन चम्मच बेसन से यहाँ पर छोले बना के हम रेडी करेंगे और आप देख के यकीन नहीं करेंगे कि ये रियल छोले हैं या फिर हमने घर पर बनाए हैं। तो इस तरह से जब आपको कभी कोई सब्जी समझ ना आए तो आप बेसन से फटाफट से छोले की सब्जी बना के रेडी कर सकते हैं और सबको काफी पसंद आएगी ये सब्जी। अब देखिए यहाँ पर हमने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। सबसे मेन स्टेप्स का यही है कि आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए, इसमें फिर हम पानी डालेंगे। पानी आपको बहुत थोड़ा डालना है क्योंकि बेसन ज़्यादा पानी ऑब्जर्व नहीं करता है, इसलिए थोड़ा सा पानी डालकर पहले आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जब आपको ज़रूरत लगे कि आपको पानी की ज़रूरत है तभी आप इसमें दोबारा पानी डालें। तो देखिए हमें बहुत सख्त सा नहीं डो बनाना है इसका, एक सॉफ्ट सा डो यहाँ पर हमें बेसन का बना लेना है और अच्छे से मलते हुए आपको इसका जो डो है वो बनाना है। तो आप देख रहे हैं किस तरह से मैं हाथों से इसको मसल रही हूँ। यहीं पर आपको जो मैं चीज़ें बता रही हूँ उन चीज़ों को फॉलो करनी है, तभी आपके जो छोले हैं वो एकदम परफेक्ट सॉफ्ट बन के रेडी होंगे। तो देखिए एक बारी हमने सारी बेसन को अच्छे से समेट लिया है इस तरह से, ये आप देख सकते हैं। और अब हम एक से दो मिनट तक इसको हाथों से इस तरह से नीट कर लेंगे, एकदम आपको इसे चिकना कर लेना है। हमने इसमें देसी घी का इस्तेमाल किया है इसलिए ये काफी खस्ता भी हो गया है डो, अच्छा सा मोयन आ गया है इसमें। देखिए हमने इसे अच्छे से यहाँ पर फ्रेंड्स बाइंड कर लिया है। अब आपको क्या करना है, इसे अच्छे से रोल कर लेना है इसी प्लेट पर। ये देखिए, और आप देख सकते हैं एकदम चिकना सा यहाँ पर हमको डो मिल गया है। ये बहुत ही कड़क नहीं है, सॉफ्ट सा ही। देखिए हाथ प्रेस कीजिए और आपको समझ आ जाएगा कि जो डो की कंसिस्टेंसी है वो कैसी है। अब इस तरह से दो भागों में डिवाइड करके आपको इस तरह से रोल कर लेना है इसे।
पतला सा आपको यहाँ पर इसे इस तरह से रोल करना है। तो इसी तरह से दोनों हिस्सों को हम इस पे रख कर रोल कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये स्टेप आपका हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है यहाँ पर, अब यहाँ पर हम इससे बनाएँगे छोले। तो छोटे-छोटे से यहाँ पर हम छोले बना रहे हैं, बिल्कुल जैसे कि छोलों का साइज होता है ना, उतने बड़े-बड़े साइज के आपको यहाँ पर पोर्शंस को कट कर लेने हैं। फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही यूनिक है, आप अगर एक बार इसे बनाएँगे तो घर में सभी को पसंद आएगी और नॉर्मल डेली की सब्जी से काफी अलग होती है, खाने में बिल्कुल छोले जैसी लगती है। तो रेसिपी को बिना स्किप किए पूरा देखें। आप लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, स्किप करके आगे की देख लेते हो, लेकिन आप एक एक स्टेप फॉलो करें, वीडियो को पूरा वॉच करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है इसे अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। अब देखिए एक एक करके हम यहाँ पर इससे गोलियों का शेप दे लेंगे। देखिए छोटी-छोटी सी गोलियाँ यहाँ पर आपको इसकी बना लेनी है एक एक करके। तो इतने से बेसन में हमारी काफी सारी यहाँ पर छोले बन के रेडी हो जाएँगे। एक एक करके आपको बीच में रखना है गदेली पे और हाथों से प्रेस करना है। बहुत ही आसानी से यहाँ पर ये जो गोलियाँ हैं ये बन के रेडी हो जाएँगी। तो देखिए फटाफट से यहाँ पर मैं सारी की सारी जो गोलियाँ हैं वो बना के रेडी कर लूँगी। उसके बाद हम इससे देंगे छोले का शेप। तो छोले का शेप देने के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ इसके ऊपर की जो साइज है हल्की सी चपटी कर देनी है, यानी कि फ्लैट कर देनी है और एक नोक सी बना देनी है, जैसे कि छोलों का शेप होता है। ये देखिए एक बारी अगर आप किसी मेहमान के आगे ये सब्जी लगाएँगे तो वो बिल्कुल पहचान नहीं पाएगा कि आपने ये छोले लगाए हैं या फिर बेसन से आपने यहाँ पर छोले बना के रेडी किए हैं। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी बनती है, प्लीज़ इसको एक बार ट्राई ज़रूर करें। और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इतनी अच्छी वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप लोग वीडियो को लाइक करते हो। तो देखिए यहाँ पर सारे छोले हमने बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इन छोलों के लिए स्पेशल सा मसाला रेडी करना है जो कि हम यहीं पे कर लेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लेना है दो चम्मच दही, घर का ही नॉर्मल दही आप यहाँ पर ले सकते हो। उसके साथ ही आधा छोटा चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है और आधा छोटा चम्मच यहाँ पर ही हमने धनिया पाउडर ले लिया है। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये हमने लिया है ज़ीरा पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर आधा चम्मच हमने ले लिया है। इसके साथ ही आधा चम्मच यहाँ पे हम नमक डाल रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ छोले मसाला, आधा चम्मच के करीब हमने लिया है। इसमें पानी डालेंगे और पानी डालकर हम इसका एक घोल सा बना लेंगे। जब तक हम आगे की स्टेप फॉलो करेंगे, जब तक ये मसाला अच्छे से पानी में भीग जाएगा, इसके बाद हम इसे यूज करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कश्मीरी लाल मिर्च डालना भूल गई थी, थोड़ी सी यहाँ पर डाल रही हूँ। इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। मुझे आप लोगों को दिखाना है ना, इसलिए मैं यहाँ पर इसे ऐड कर रही हूँ। अब आपको एक पैन या कढ़ाई कुछ भी ले लेना है, जिसे आपको गैस पे चढ़ा देना है।
और उसमें हम डाल देंगे पानी। तो जो भी बर्तन आप लें, आप उसे आधा फिल कर लें पानी से। उसके बाद थोड़ा सा ऑयल इसमें हम डाल देंगे। इससे क्या होगा, छोले उबलेंगे काफ़ी अच्छे से। तो देखिए, अब जो हमने छोले बना के रेडी किए हैं, ये उबलते हुए पानी में आपको डालना है। पानी में जब बॉयल आने लगेगा तभी आपको इन छोलों को इसमें डाल देना है। तो एक बार आप इसे डाल दें, फिर आप इसे छोड़ दें अच्छे से बॉयल होने के लिए। तकरीबन आपको इसे पाँच से सात मिनट तक बॉईल करना है, तभी ये छोले अच्छे से बॉयल हो जाएँगे। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इसे उबलते हुए तीन मिनट का टाइम हो चुका है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं तेज़पत्ता और लौंग भूल गई हूँ, क्योंकि हम इसे बिल्कुल छोलों की तरह बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पर मैं इसे इसमें तेज़पत्ता और लौंग ऐड कर रही हूँ। अच्छे से अब हम इसे दो से तीन मिनट तक इसी पानी में उबलने देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये तीन मिनट तक अच्छे से उबल चुके हैं और आप देख सकते हैं थोड़ा सा साइज भी इनका इंक्रीज हुआ है, अच्छे से यहाँ पर ये पक चुके हैं। अब एक झाड़ की हेल्प से हम इसमें इसको निकाल लेंगे और निकाल के हम इसे साइड करके ठंडा करेंगे। अब जो एक्सेस पानी बचा है, आपको इस पानी को बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। अब इसमें हम टमाटर, प्याज और हरी मिर्च बॉईल करेंगे इसी पानी में। तो यहाँ पर देखिए एक मीडियम साइज का प्याज लिया है, एक टमाटर लिया है और दो हरी मिर्च। टमाटर आपको इस रेसिपी में काफी लाल लेना है, तभी जो इसका कलर है ना वो अच्छा आएगा। अब देखिए दो मिनट तक आप इसे बॉईल कर लीजिए अच्छे से, देखेंगे टमाटर की जो स्किन है वो सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम इस पानी से टमाटर, हरी मिर्च और प्याज को सेपरेट कर लेंगे और ये तेजपत्ता और लौंग भी निकाल लेंगे। तेजपत्ता यहाँ पर मैं डिस्कार्ड कर दूंगी और लौंग को हम इसी के साथ मिक्सी में डालकर ग्राइंड करेंगे। तो थोड़ा सा ठंडा कर लें पहले आप इसे, और जो पानी हमारा है इसी पानी से थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब आप देखिए ये छोले यहाँ पर हम ठंडे होने के लिए रख देंगे, जो कि बहुत अच्छे से ठंडे हो जाएंगे हमारी सब्जी को बनाने के लिए। आप देख रहे हैं बहुत अच्छे से छोले यहाँ पर सेट हो चुके हैं। अब ले लेना है उसी पैन को, उसमें हम डाल देंगे यहाँ पर ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और गरम तेल में सबसे पहले हम जीरा डालेंगे आधा छोटा चम्मच। इसके बाद यहाँ पर मैं दालचीनी और काली इलायची का ऊपर का जो छिलका होता है ना वो ले रही हूँ। इसके साथ ही एक छोटे साइज का प्याज को बारीक चॉप कर लिया है, ये डाल देंगे और डाल के इन सारी चीजों को एक मिनट के लिए हम तेल में अच्छे से भून लेंगे। प्याज का कलर यहाँ पर आपको चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। अब इसमें जो हमने टमाटर, प्याज और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था ये आपको डाल देना है। आप इसे डायरेक्टली भी अगर बनाना चाहें तो कट करके बना सकते हैं। प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को कट करके इसी तरह मसाले में भून लें, वो भी स्टेप आप फॉलो कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने ग्राइंड करके इसे बनाया है, इससे जो स्वाद है ना सब्जी का वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके बाद जो मसाला हमने प्रिपेयर किया था इसे भी हम इसी में डाल देंगे और डालने के बाद एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कवर कर देंगे। कवर करके दो से तीन मिनट हम इसे भुनने देंगे। उसके बाद हम इसे खोलेंगे तो आप देखेंगे मसाला यहाँ पर कितने अच्छे से भुन चुका है और आप देख सकते हैं सारा का सारा जो तेल है वो ऊपर सरफेस पे आ चुका है। तो ये देखिए, आपको मसाले को बहुत अच्छे से भुनना है जैसे कि मैंने यहाँ पर भुना है। अब एक से दो बारी हम इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे और जो थोड़ा बहुत एक्सेस पानी है वो हम इसी तरह से भून लेंगे। आप देख रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च डालने से इसका जो कलर है वो कितना अच्छा आया है। तो देखिए मसाला यहाँ पर भुन चुका है। अब जो छोले हमने बना के रखे हैं इसी में डाल देंगे और डाल के अच्छे से इसी मसाले के साथ आपको भून लेना है। जब आप इसको मसाले के साथ भूनते हैं ना तो इसमें अच्छे से मसाले अंदर तक ऑब्जर्व हो जाते हैं और जब सब्ज़ी आप खाते हैं ना तो अंदर तक आपको मसालों का फ्लेवर मिलता है। देखिए हमने इसे अच्छे से एक मिनट के लिए भून लिया है। थोड़ा सा नमक यहाँ पे कम लग रहा था तो डाल दिया है। उसके साथ ही थोड़ी सी कसूरी मेथी हमने डाली है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और अब यहाँ पर आपको पानी कोई और इस्तेमाल नहीं करना है। जो पानी में हमने ये छोले बॉईल किए थे ना, वही पानी को आपको इसमें डालना है। यहाँ पर आप ग्रेवी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। आपको अगर इसकी सूखी सब्ज़ी बनानी है तो आप बहुत ही कम पानी डालें और अगर आपको हल्की सी ग्रेवी रखनी है मेरी तरह तो आप थोड़ा पानी डाल सकते हैं। इसे कवर करके पाँच मिनट तक पकाएँगे। तो देखिए पाँच मिनट बाद हमने इसकी लिड खोली है। बहुत ज़्यादा हमने इसे ड्राई नहीं किया है, बस पाँच मिनट तक पकाया है। अब ऊपर से इसमें हम हरा धनिया डालेंगे और बारीक कटा हुआ अदरक जुलियंस में हम ऊपर से डालेंगे। जैसे हम छोले बनाते हैं सिंपली हमने वैसे ही इस रेसिपी को ट्राई किया है। गाइज अभी तक आपको ये रेसिपी कैसी लगी है एक प्यारा सा कमेंट करें मुझे और बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अब फाइनली हम इसमें एक तड़का देंगे जो यूजुअली मैं छोले में देती हूँ। तो देख लेना, यहाँ पर एक पैन ले लेना है, इसमें हम देसी घी ऐड करेंगे, जुलियंस कटी हुई अदरक ऐड करेंगे, बारीक हरी मिर्च को हमने स्प्लिट कर लिया है और थोड़ी सी हींग डालेंगे और यहाँ पर हमारा जो छोले के ऊपर लगाने के लिए जो तड़का है ना वो बनके रेडी हो चुका है। अब क्या करना है, हमें छोलों को सबसे पहले सर्व करना है। फ्रेंड्स ये तड़का आप जब भी लगाएँ जब आप छोलों को फाइनली सर्व करने जा रहे हो। तो यहाँ पर मैं इन्हें सर्व कर रही हूँ, तभी हम इसका तड़का लगाएँगे। तो देखिए छोले हमने यहाँ पर सर्व कर दिए हैं और आप इसकी लुकिंग देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी अच्छी आई है। ऊपर से हम इसमें तड़का लगाएँगे देसी घी का और फाइनली ऊपर से धनिया डालकर हमारे जो छोले की सब्जी है ये बनके रेडी हो गई है। फ्रेंड्स रेसिपी कैसी लगी प्लीज मैं आपसे बार बार बोल रही हूँ, याद दिला रही हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें नीचे दिए गए बटन पे। अगर नहीं पसंद आई है तो वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं, बट अपना फीडबैक देना ना भूलें। अब यहाँ पर मैं इससे रोटी के साथ एंजॉय कर रही हूँ। आप इससे पूड़ी पराठे राइस किसी के साथ भी बना सकते हो। आई थिंक आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।